कि हमको लाइन के रूप में रिप्रेज Hui गटाना करना है तो उसको सिंभॉलिकी होता है तो उसको इस तरह से करता ऊज़े पी कि फिल में को लाइन्स का इक सिंबल कि एंचा यह जो डूनों साइद हां ऑर हां में तो दोनों में डिफरेंस है अगर मुझे माल इसको रिप्रेजन करने को कहा गया PQ तो मैं इसको ऐसे रिप्रेजन करूगा इसका मतलब इसका मतलब चुर। यह होगा यह एक लाइन है ठीक है अगला इक कोशन है कि किसी भी पॉइंट से कितनी सारी लाइन्स खीची जा सकती है वो इंग्लिश में है मैं इसको हिंडी में बता रहा हो तुमको किक है तो एक एक पॉइंट है जैसे कोई भी छोटी जी पॉइंट ले लो इससे अगर हम बोलेंगे कितनी साही लाइन कीची जा सकती है तो इससे इंफ्राइट वैल्य आफ लाइन क किची जा सकते है ठीक है कोई भी पॉइंट्स जब लाइन्स के बारें बात करे हम जितना चाहें होकर जाने वाली खीची जा सकती है ऐसारे मैं Tumka s Players आपने कोश्य सबना ले ना पैरले लेन किया जब ऐसी कोई दो लाइन OS ऐसी कोई दोलाइन जो कभी एक तुस्ते इको इंटरसाற्त नहीं करें जैसे हमोकम यहां पर 5-5 मिटर कहीं बहर पर जाएंगे और मतलब जो परलाय सके जो दिफ्रेंस वो हमेशा क्या रहता है कॉमन रहता है तो इससे रिलेटेट गुश्चन तुम्हारा बन जाएगा और कोशन नमबर सेवन ठीक है और पेर ऑफ पैरलल लाइस पार पेस राइस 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 यह लाइन है यह दो लाइन दूस्टे को काट रहे हैं यह लाइना यह थिक दिफ्रित अन्हां माफश्ट है ए यह पर आप दूस्रे से को कट कर रहे है यह हम देखने के यह कि नबर सेवन तो कॉस्षान से उसको पढ़कर देखना में अरे क्या होता है जब भी कोई लाइन है मैं थिक उसका स्टार्टिंग पॉइंट एक होगा और वह आगे तक बढ़ती चले जाएगे तोर्ट मतलब बढ़ते जाती है तो इस थैयोरी से पुरा तुम्हारा 9a बन जाएगा फिस 9a को उसको देखने किसे समझ मैं जाएगे कि 9 become को कैसे करना है ओके इसको कर लेना और डॉट होगे तो मुझे बता देना ठीक है थैंक यू